Hi everyone, फिर से एक नए वीडियो में आपका स्वागत है। मैंने पिछले वीडियो में आपको लाभ और हानि ज्ञात करना सिखाया, साथ ही लाभ और हानि पता हो तो उसके हिसाब से क्रय मूल्य और विक्रय मूल्य ज्ञात करना आपको सिखाया। आज मैं इस वीडियो में आपको प्रतिशत लाभ और प्रतिशत हानि ज्ञात करना सिखाऊंगा। तो आइए देखते हैं। देखिए प्रश्न हमारा क्या कहता है। प्रश्न है, यदि 50 रुपये की कलम 70 रुपये में बेची जाए तो कितना लाभ होगा और कितने प्रतिशत से। यानी कि यहाँ पे हमें लाभ ज्ञात करने के लिए कहा है और प्रतिशत लाभ भी ज्ञात करने के लिए कहा है। तो प्रतिशत लाभ ज्ञात करने के लिए हमें सबसे पहले उसका सूत्र पता होना चाहिए। तो आइए सबसे पहले मैं आपको सूत्र बता देता हूं। प्रतिशत लाभ बराबर लाभ गुना 100 बटा क्रय मूल्य, ठीक है। और अगर आपको कहे कि प्रतिशत हानि, तो प्रतिशत हानि बराबर आपका सूत्र हो जाएगा हानि गुना 100 बटा क्रय मूल्य। एक बात यहाँ से तो तय है कि अगर आपको प्रतिशत लाभ ज्ञात करने के लिए कह रहा है तो आपको लाभ पता होनी चाहिए। अगर प्रतिशत हानि ज्ञात करने के लिए कह रहा है तो आपको हानि पता होनी चाहिए। अगर पता नहीं है तो प्रश्न में कुछ ना कुछ ऐसा जानकारी दिया हुआ रहेगा जिससे लाभ अथवा हानि आप ज्ञात कर सकते हैं। अब आइए प्रश्न को हम हल करते हैं। इस फार्मूला को आप ध्यान में रख लेंगे, इसे याद कर लेंगे, जिससे आगे प्रश्न हल करने में आपको सहूलियत होगी, ठीक है। प्रश्न है हमारा, यदि 50 रुपये की कलम 70 रुपये में बेची जाए, कितनी की कलम है? 50 रुपए की, बेची कितनी में गए? 70 रुपया में। यानी कि कलम का क्रय मूल्य कितना हो गया? देखिए क्रय मूल्य कहते किसे हैं? जितनी में खरीदी जाए, ये हम आपको पिछले वीडियो में बता रखे हैं। तो क्रय मूल्य हो गया 50 रुपया। क्रय मूल्य कितना हो गया? 50 रुपया। विक्रय मूल्य यानी कि जितना में बेची जाए, बेची कितनी में गया है? 70 रुपया में। कितने रुपया में? 70 रुपया में, ठीक है। अब सीधी सी बात है, क्रय मूल्य से विक्रय मूल्य अधिक है तो क्या होगा? लाभ। प्रश्न में भी कहा है लाभ। तो सबसे पहले आप क्या करेंगे? लाभ ज्ञात करेंगे। क्या ज्ञात करेंगे? लाभ। उसके बाद आप प्रतिशत लाभ ज्ञात करेंगे, प्रतिशत लाभ ज्ञात कर लेंगे। तो सबसे पहले हम लाभ ज्ञात करेंगे। लाभ बराबर क्या होता है? तो विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य, विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य। अब विक्रय मूल्य कितना है? तो देखिए विक्रय मूल्य 70 रुपया है और क्रय मूल्य कितना है? 50 रुपया है। तो घट के 20 रुपया आ जाएगा लाभ। अब हमें लाभ पता चल गया है। तो कहा है प्रश्न में कितने प्रतिशत से, यानी कि प्रतिशत लाभ ज्ञात करना है। तो देखिए प्रतिशत लाभ बराबर सूत्र क्या होता है? लाभ गुना 100 बटा क्रय मूल्य। क्योंकि हम जो प्रतिशत लाभ या प्रतिशत हानि ज्ञात करते हैं वो क्रय मूल्य के आधार पर ज्ञात करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे लाभ है तो लाभ कितना निकल के आया है 20 रुपया, यहाँ 20 रुपया लिख देना है, गुना 100 और बटा क्रय मूल्य, क्रय मूल्य कितना है 50 रुपया, ठीक है। और आपको जो कटने वाला है उसको काट देना है। देखिए 50 से 100 कट जाएगा, कितनी बार में कट जाएगा, दो बार में कट जाएगा। तो अब बच गया 2 और गुना 20, तो 20 में 2 से गुना करेंगे तो आपको कितना होगा 40, यानी कि यहाँ पे 40% का लाभ हुआ है। कितने प्रतिशत का लाभ हुआ है, 40% का लाभ। तो प्रतिशत लाभ कितना हो गया, 40%। आइए दूसरा क्वेश्चन देखते हैं। दूसरा क्वेश्चन हमारा क्या है कि 40 रुपये में खरीदी गई कोई वस्तु, सॉरी 400 रुपये में खरीदी गई कोई वस्तु 500 रुपये में बेची जाए तो कितना लाभ होगा, लाभ प्रतिशत ज्ञात करें। देखिए वस्तु कितने का है, 400 रुपया का खरीदा गया है 400 रुपया में, बेचा कितना में गया है, 500 रुपया में। कितने बेचा गया, 500 रुपया में। तो यहाँ पे लाभ हो रहा है, तो हमें ज्ञात करने के लिए कह रहा है लाभ और साथ ही ज्ञात करने के लिए कह रहा है प्रतिशत लाभ। तो यहाँ पे सबसे पहले क्रय मूल्य लिख लेते हैं। क्रय मूल्य कितना है, 400 रुपया। कितना है, 400 रुपया। और विक्रय मूल्य कितना है, यानी कि बेचा कितना में है, तो 500 रुपया बेचा है। कितने रुपया बेचा है, 500 रुपया में, ठीक है। अब यहाँ पे लाभ हमें ज्ञात कर लेना है, उसके बाद हमें प्रतिशत लाभ ज्ञात कर लेना है। प्रतिशत लाभ, तो सबसे पहले हम क्या ज्ञात करेंगे, लाभ। लाभ बराबर सूत्र क्या होता है, तो विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य, विक्रय मूल्य माइनस क्रय मूल्य, ठीक है। विक्रय मूल्य कितना है, 500 रुपया। क्रय मूल्य कितना है, 400 रुपया। घट जाएगा तो कितना होगा, 100 रुपया, यानी कि लाभ कितना निकल के आ गया, 100 रुपया। अब हमें क्या ज्ञात करना है, प्रतिशत लाभ। तो प्रतिशत लाभ बराबर सूत्र क्या होता है, लाभ गुणे 100 बटा क्रय मूल्य, ठीक है। अब यहाँ पे लाभ लिख देंगे कितना, 100 और गुणे 100। क्रय मूल्य कितना है, क्रय मूल्य 400, ठीक है। यहाँ पे सिंपली काट देंगे, 2 0 से 2 0 कट गया, ठीक है, यानी कि 100 बटा 4 आ गया। 100 में 4 से भाग देंगे कितना आएगा, 25 बार कट जाएगा, यानी 25%। तो बताइए प्रतिशत लाभ कितना आया, 25%। क्लियर, ये समझ गए। अब हम ज्ञात करना सीखेंगे प्रतिशत हानि, उसका एग्जाम्पल देखते हैं। प्रश्न क्या कहता है, देखिए, एक टेबल 500 रुपया में खरीदकर 450 रुपया में बेचा जाए तो कितना हानि होगा, प्रतिशत हानि ज्ञात करें। यानी कि टेबल को खरीदा कितना में है, 500 रुपया में, और बेचने के लिए कह रहा है 450 रुपया में। तो इस स्थिति में हानि तो होगा, क्योंकि जितना में खरीदा है उससे कम में बेच रहा है, और जब कम में बेचा जाता है तो हानि होता है, और साथ में हानि प्रतिशत भी बताने के लिए कह रहा है। कोई बात नहीं है। देखिए सबसे पहले हम इसका क्रय मूल्य ज्ञात लिख लेते हैं। क्रय मूल्य कितना है, 500 रुपया। कितना, 500 रुपया। और विक्रय मूल्य यानी बेचा कितना में है, तो बेचा है 450 में। कितना के लिए, कितना में कहता है बेचने के लिए, 450 रुपया में, ठीक है। अब यहाँ पे होगा क्या, हानि, लेकिन कितना, तो ये ज्ञात करना होगा। उसके बाद हमें ज्ञात करना होगा प्रतिशत हानि, प्रतिशत हानि, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या ज्ञात करेंगे, हानि। और हानि बराबर सूत्र क्या होता है, क्रय मूल्य माइनस विक्रय मूल्य, क्रय मूल्य माइनस विक्रय मूल्य, ठीक है। क्रय मूल्य कितना है, 500 रुपया, कितना, 500, और विक्रय मूल्य कितना है, 450, ठीक है। तो खरीदा ज़्यादा में बेचा कम में, तो हानि होगा कितना, 50 रुपया, कितना, 50 रुपया। अब ये 50 रुपये की जो हानि है ये कितना प्रतिशत हानि हुआ, ये हमें प्रतिशत में बताने के लिए कह रहा है। कोई बात नहीं है। देखिए प्रतिशत हानि बराबर हमारा सूत्र होता है क्या, तो हानि गुना 100 बटा क्रय मूल्य, हानि गुना 100 बटा क्रय मूल्य, ठीक है। तो हानि कितना है, हानि 50 रुपया हुआ है, ठीक है, और गुना 100 करना है और बटा क्रय मूल्य दे देना है। क्रय मूल्य कितना है, क्रय मूल्य 500 है, कितना है, 500। तो 2 जीरो से 2 जीरो कट गया, 5 से ये 10 बार कट जाएगा, कितनी बार कट गया, 10 बार, यानी कि 10% की हानि होगी। कितने प्रतिशत की, 10% की हानि। आइए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। क्वेश्चन क्या है, हानि एवं प्रतिशत हानि ज्ञात करें। इसमें भी हानि ज्ञात करना है और प्रतिशत हानि ज्ञात करना है। यदि 2250 रुपये की साइकिल किसी कारणवश 1125 रुपये में बेची गई हो, मतलब किसी कारणवश जो साइकिल है 2250 रुपये की, वो बेचना पड़ा 1125 में, उस स्थिति में हानि कितनी होगी और प्रतिशत हानि कितनी होगी, आइए देखते हैं। देखिए क्रय मूल्य कितना है, क्रय मूल्य है 2250 रुपये, ठीक है। विक्रय मूल्य कितना है, तो इसका विक्रय मूल्य है 1125, यानी 1125 रुपया। तो हानि तो होगा, लेकिन कितना ये निकालना पड़ेगा। फिर प्रतिशत हानि भी निकालने के लिए हमें कह रहा है, ठीक है। देखिए तो हानि बराबर आप जानते हैं कि क्रय मूल्य माइनस विक्रय मूल्य होता है, तो क्रय मूल्य माइनस विक्रय मूल्य, ठीक है। क्रय मूल्य कितना है, तो क्रय मूल्य है 2250, विक्रय मूल्य कितना है 1125, घटाएंगे तो कितना हो जाएगा 25, 1 और 1, ठीक है। ये 1125 रुपया में बेच दिया है, तो कितना इसका हानि जो होगा 1125 होगा। यानी कि सीधी सी बात है कि पूरे आधे दाम में बेच दिया है। कितने दाम में बेच दिया है, पूरे आधे दाम में, तो हानि 1125 रुपया। क्लियर। आगे देखते हैं प्रतिशत हानि। प्रतिशत हानि बराबर क्या होता है, हानि गुना 100 हानि गुना 100 बटा क्रय मूल्य, हानि गुना 100 बटा क्रय मूल्य। हानि कितना हुआ है 1125 गुने 100 बट्टा कितना, क्रय मूल्य कितना है 2000, 2250, 2250। तो इससे दो बार कट जाएगा, 1125 से दो बार में 2225 कट जाएगा, दो बार में, और दो से 100 कट जाएगा कितनी बार में, 50 बार में। मतलब कि पूरे पूरी 50% की हानि हुई है। कितने प्रतिशत की हानि हुई है, 50% की। ये बात यहाँ से भी देखने को हमें मिल रहा है, क्योंकि खरीदा था 2250 में, बेच दिया सीधा 1125 में, पूरे आधे दाम में बेचा है। कितने दाम में बेचा है, पूरे आधे दाम में। इसलिए प्रतिशत हानि जो होगी वो हमारा 50% होगा, क्योंकि कोई वस्तु अपने आप में 100% होता है, तो ये 100% था, यानी कि 100% था, और इसे बेचा है आधे दाम में, इसका मतलब 50% हानि हो गया। क्लियर। तो I hope कि इस वीडियो में आपने प्रतिशत लाभ और प्रतिशत हानि ज्ञात करना सीख गए होंगे। इस वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, और मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।